नमस्कार, जोहार, जय हिंद। आप सभी का Rojgar Tv में स्वागत है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने maiya samman yojana को लेकर एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है, जो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तीसरी किस्त का जो पेमेंट है आप लोगों के अकाउंट में बहुत ही जल्द भेजा जाएगा। और जैसे कि बताया जा रहा है कि तीसरी किस्त का जो पेमेंट है आप लोगों के अकाउंट में 2500 रुपया भेजा जाएगा। तो क्या वाकई में तीसरी किस्त का जो पेमेंट है आप लोगों के अकाउंट में 2500 रुपया आएगा या फिर 1000 रुपया आएगा? आज के पेपर में जो अपडेट आया हुआ है इस अपडेट के अनुसार यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगा। और आप लोगों के अकाउंट में 2500 रुपया कब से आएगा इसके ऊपर भी अभी हम लोग बात करेंगे। और देखिए, मुख्यमंत्री maiya samman yojana का पहली किस्त का पेमेंट आ गया है, दूसरी किस्त का भी पेमेंट बहुत कोई को मिल गया है, कुछ कुछ को नहीं मिला है, तो आप लोगों को मिल जाएगा। और अब तीसरी किस्त का पेमेंट भी बहुत ही जल्द आने वाला है। और 18 से 20 साल की जो लड़कियां हैं जो फॉर्म भरी है उन लोगों के अकाउंट में कब तक पैसा आएगा, हर एक चीज़ यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए, जो अपडेट आया है एक एक करके हम लोग हर एक अपडेट को देखते हैं। सबसे पहले आप लोग इस पेपर कटिंग को देखिए। इसी में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी खुद कहे हैं कि हर बहन को देंगे 2500 रुपया प्रति माह। आप लोग देख सकते हैं जो पूरा अपडेट है क्या है कि झारखंड का बकाया लौटाए केंद्र, हर बहन को देंगे 2500 रुपये, हेमंत सोरेन जी ये बोल रहे हैं। अगर यहाँ पर मैं आप लोगों को कंप्लीट अपडेट दिखाऊं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इस अपडेट में लिखा गया है कि इसी महीने से आप लोगों के अकाउंट में 2500 रुपया भेजा जा सकता है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार केंद्र सरकार झारखंड वासियों का बकाया 1.36 लाख करोड़ रुपए लौटाना शुरू करें। झारखंड सरकार बिना शर्त 18 से 50 वर्ष तक की उम्र की हर झारखंडी बहन को इसी माह से 2500 रुपये की किस्त भेजना शुरू कर देगी। तो आप लोग देख सकते हैं इस अपडेट में लिखा गया है कि अगर केंद्र सरकार 1.36 लाख करोड़ जो यहाँ पर बकाया, जो हेमंत सोरेन जी बोल रहे हैं कि जो बकाया हम लोग पाते हैं, अगर ये दे देते हैं केंद्र सरकार, तो इसी महीने से आप लोगों के अकाउंट में 2500 रुपया मुख्यमंत्री maiya samman yojana का आएगा। इसमें वही चीज लिखा गया है। इसके बाद अगर आप लोग आगे और देखें तो आप यहाँ पर और आगे देख सकते हैं कि हेमंत सोरेन ने अपने एक्स हैंडल पर पोस्ट लिखकर कहा है कि कितनी हास्यास्पद बात है कि झारखंड में 2100 रुपये देने की बात करने वाले उड़ीसा में मात्र 830 रुपये महीने दे रही है। ये यहाँ पर जो अभी गोगो दीदी योजना आ रही है इसको लेकर बताया जा रहा है। तो मतलब यहाँ पर मुख्यमंत्री जी साफ साफ बोल दिए हैं कि अगर केंद्र सरकार बकाया राशि अगर दे देते हैं तो इसी महीना से आप लोगों के अकाउंट में 2500 रुपया आएगा।
अगर इस महीना आप लोगों के अकाउंट में 2500 रुपया नहीं आता है तो आप लोगों के अकाउंट में 1000 रुपया तो पक्का आएगा। और ये जो 1000 रुपया की जो राशि है बहुत ही जल्द आप लोगों के अकाउंट में भेज दिया जाएगा। 8 अक्टूबर को मैया सम्मान कार्यक्रम होने जा रहा है और उसी कार्यक्रम के दौरान तीसरी किस्त का पेमेंट आना शुरू होगा। अगर आपके अकाउंट में अभी तक एक भी किस्त का पैसा नहीं आया है या फिर पहली किस्त का पैसा आया है लेकिन दूसरी किस्त का पैसा नहीं आया है, तो आप लोग क्या करेंगे, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। जो पेपर में अपडेट आया है उस अपडेट को यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो चलिए एक एक करके हम लोग बात करते हैं। देखिए, मुख्यमंत्री जी खुद यहाँ पर कह रहे हैं कि अब जल्द ही तीसरी किस्त दुर्गा पूजा में जाएगा। अभी दुर्गा पूजा हमारा चल ही रहा है, तो दुर्गा पूजा के शुभ अवसर पर आप लोगों को तीसरी किस्त का पेमेंट दिया जाएगा। अगर आप लोग यहाँ पर इस अपडेट को देखेंगे तो देख लीजिए, पेपर में भी अपडेट आया हुआ है कि maiya samman yojana का tisra kist दुर्गा पूजा तक, यानी दुर्गा पूजा तक आप लोगों के अकाउंट में मुख्यमंत्री maiya samman yojana का जो tisra kist का जो पेमेंट है आप लोगों को देखने को मिलेगा। और देखिए, 18 से 20 साल की जो लड़कियां हैं जो मुख्यमंत्री maiya samman yojana का फॉर्म भरी है, तो देख लीजिए जो भी यहाँ पर फॉर्म भरी है और जिनका भी फॉर्म अप्रूव्ड हो गया है उनके अकाउंट में यह अभी जो तीसरी किस्त का पेमेंट होगा उसी समय 18 से 20 साल की जो लड़कियां हैं उन लोगों को भी पेमेंट किया जाएगा। आप लोग देख सकते हैं इस अपडेट में लिखा गया है। देखिए, 8 अक्टूबर को ये जो मैया सम्मान कार्यक्रम जो है लोहरदगा में होना है और इसी कार्यक्रम के दौरान Maiya Yojana के लाभुकों को करेंगे संबोधित। और इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी शामिल होंगे। और इसी दिन हमारा तीसरी किस्त का जो पेमेंट है, तीसरी किस्त का पेमेंट आना शुरू होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि लोहरदगा में 8 अक्टूबर को maiya samman yojana कार्यक्रम का आयोजन होगा। इस कार्यक्रम में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी और गांडे की विधायक कल्पना सोरेन शिरकत करेंगी। यह कल्पना सोरेन का पहला लोहरदगा दौरा होगा। इस मौके पर वे Maiya Yojana के लाभुकों को संबोधित करेंगी। और आप देख सकते हैं इसी कार्यक्रम के दरमियान तीसरी किस्त का पेमेंट आना शुरू होगा। अगर आपके अकाउंट में अभी तक मुख्यमंत्री maiya samman yojana का पैसा नहीं आया है तो आप लोग ब्लॉक चले जाइए और ब्लॉक जाकर एक बार आप लोग वीडियो से जरूर संपर्क करें, जिससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोगों के अकाउंट में अभी तक मुख्यमंत्री maiya samman yojana का पैसा क्यों नहीं आया है। देखिए, बहुत सारे ऐसे भी लाभुक है जिनको पैसा भेजा गया है लेकिन पेमेंट फेल हो गया है, तो इस कारण भी बहुत कोई को पैसा नहीं मिला है। तो जब तक आप लोग ब्लॉक नहीं जाएंगे तो आप लोगों को पता नहीं चलेगा। देखिए, यहाँ पर मैं आप लोगों को दो बात बताऊंगा। अगर आपके अकाउंट में ना तो पहली किस्त का पैसा आया है और ना ही दूसरी किस्त का पैसा आया है तो आप लोग वीडियो से जाकर जरूर मिलिए।
ब्लॉक में जाकर जो कंप्यूटर ऑपरेटर होंगे, जो बीडीओ होंगे, उनसे एक बार आप लोग मिलिए। और अगर आपके अकाउंट में पहली किस्त का पैसा आया है लेकिन दूसरी किस्त का पैसा नहीं आया है तो आपको कहीं जाने का जरूरत नहीं है, आप इंतजार करिए। और तीसरी किस्त का भी पेमेंट बहुत ही जल्द होने जा रहा है, आप लोगों के अकाउंट में तीसरी किस्त का भी पेमेंट आएगा। अगर आप लोग इस अपडेट को देखेंगे जिसमें लिखा गया है कि मैया सम्मान का पैसा नहीं मिलने पर बीडीओ से संपर्क करें लाभुक। चैनपुर के बीडीओ यादव बैठा ने कहा है कि maiya samman yojana के लिए आवेदन करने वाले लाभुक जिनके खाते में अभी तक पैसा नहीं आया है, प्रखंड कार्यालय आकर उनसे मुलाकात करें। यह योजना झारखंड राज्य के गरीब परिवार की महिलाओं को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए चलाई गई है। उन्होंने बताया कि maiya samman yojana की राशि आवेदन में किसी प्रकार की त्रुटि के कारण खाते में नहीं आ रही है, जिसका सुधार तुरंत कराया जाएगा। उन्होंने लाभुकों से अपील की है कि वे अपने दस्तावेज के साथ प्रखंड कार्यालय आकर उनसे मिलें ताकि उनकी समस्या का समाधान किया जा सके। तो आप लोग जब भी ब्लॉक जाएंगे, जब भी बीडीओ से मिलने के लिए जाएंगे, तो आपके साथ आप क्या करिए, अपने साथ डॉक्यूमेंट्स भी लेके जाइए। मुख्यमंत्री maiya samman yojana का फॉर्म भरने में जो जो डॉक्यूमेंट्स आप लोग दिए थे सारा डॉक्यूमेंट्स ले लीजिए। आप आधार कार्ड ले लीजिए, राशन कार्ड ले लीजिए, बैंक अकाउंट ले लीजिए। अगर आपको रसीद मिला है तो ले लीजिए, नहीं मिला है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये तीन चीज़ आपको पक्का लेके जाना है, राशन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक अकाउंट। ये तीन चीज़ लीजिए और जितना जल्दी हो सके आप लोग एक बार ब्लॉक जाइए, बीडीओ से मिलिए, वहाँ के जो कंप्यूटर ऑपरेटर होंगे उनसे एक बार बात करिए, जिससे आप लोगों को पता चलेगा कि आप लोगों के अकाउंट में अभी तक पैसा क्यों नहीं आया है, क्योंकि तीसरा किस्त का भी पेमेंट होने जा रहा है। और देखिए तीसरा किस्त का पेमेंट यानी एक हज़ार रुपया पहले किस्त का, एक हज़ार रुपया दूसरे किस्त का और एक हज़ार रुपया तीसरे किस्त का, यानी तीन हज़ार रुपया अभी तक भेज दिया गया है। तो आपके भी अकाउंट में अभी तक ये पैसा आया है या फिर नहीं आया है, एक बार आप लोग देख लीजिए। और पच्चीस रुपया जहाँ तक मुझे लग रहा है कि ये महीना से तो आना इम्पॉसिबल है, ये महीना तो आपको पच्चीस रुपया नहीं मिलेगा, ठीक है। इसके बाद हमारा झारखंड में चुनाव भी होने जा रहा है, तो आचार संहिता भी लग जाएगा और आचार संहिता लगने के बाद हो सके कि आपको अभी मुख्यमंत्री maiya samman yojana का पैसा ना मिले, तो अभी तीसरी किस्त का पेमेंट तक आप लोगों को मिल जाएगा। और आचार संहिता लगने से पहले ही आप लोग ब्लॉक जाइए, क्योंकि एक बार अगर आचार संहिता लग जाता है तो फिर आप लोगों का कुछ भी काम नहीं होगा, जितना काम है सब पेंडिंग में रह जाएगा और कुछ भी नया काम नहीं होगा। इसीलिए आप लोग जितना जल्दी हो सके इसका सुधार कराइए। और आगे किसी भी प्रकार का कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को WhatsApp और Telegram का लिंक मिल जाएगा, उसमें आप लोग जरूर से जरूर जुड़ें। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।